एक दुल्हन और बहुत सारी शादियाँ, यानी कि हर शादी में एक ही लड़की दुल्हन बनती है। ये शादी अधेड़ उम्र के व्यक्ति और छोटी उम्र की लड़की के बीच होती है। अधेड़ उम्र के लोगों को छोटी उम्र की लड़की दिखाई जाती है और फिर शादी तय होने के नाम पर लाखों रुपया कैश और जेवर लिए जाते हैं और फिर अधेड़ उम्र के व्यक्ति को ठग कर बाकी सभी लोग नौ दो ग्यारह हो जाते हैं। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में पुलिस ने एक ऐसी गैंग को गिरफ्तार किया है जो शादी के नाम पर जेवर और नगद पैसे लेकर फरार हो जाते हैं। ये गैंग ज़्यादातर अधेड़ उम्र के पुरुष को टारगेट करता है और गैंग में मौजूद छोटी उम्र की लड़की के साथ शादी तय करता है और फिर व्यक्ति से लाखों रुपए ठग कर फरार हो जाता है। गैंग में मौजूद लड़कियां फर्रुखाबाद के न जाने कितने कुंवारे लड़कों को जाल में फंसा चुकी है और साथ साथ जो अधेड़ उम्र के लोग होते हैं उन्हें फंसाना तो और भी आसान होता है, तो ये लड़कियां उम्र दराज पुरुष को भी फंसा कर लूट लेती है। ये गैंग पूरे उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है और आरोपियों में एक रिटायर्ड शिक्षक भी शामिल है जो शातिरों के द्वारा लूट कर लाए गए जेवर खरीदता है। ये मामला सामने तब आया जब पिछले महीने कमालगंज थाना क्षेत्र के पठारी निवासी विनोद कुमार के साथ शादी के नाम पर यह ठगी की गई। विनोद कुमार ने पिछले महीने 6 जुलाई को इस मामले की शिकायत की। उसने शिकायत में लिखा कि कुछ लोग शादी के नाम पर मेरा एक लाख रुपया कैश और जेवर लेकर फरार हो गए हैं। इन लोगों ने मुझे एक लड़की दिखाई और कहा कि उस लड़की से मेरी शादी करवा देंगे और शादी के नाम पर ही मुझसे पैसे लिए गए और सभी लोग फरार हो गए हैं। मुझे नहीं पता ये लोग कहाँ हैं और जब मैं कॉल भी कर रहा हूँ तो ये लोग मेरा फ़ोन भी नहीं उठाते। जिसके बाद पुलिस ने विनोद कुमार के द्वारा दी गई शिकायत के आधार पर मुकदमा दर्ज किया है और जांच पड़ताल शुरू कर दी है। जिसके बाद ही इन आरोपियों को हिरासत में लिया गया। पुलिस ने खुलासा किया है कि ये लोग अधेड़ उम्र के पुरुष को टारगेट करते हैं और उसके बाद छोटी उम्र की लड़की दिखाकर शादी के नाम पर उसे अपने जाल में फंसा लेती हैं। इस गैंग की सदस्य जिसका नाम खुशबू कटियार है, उसे ही ये गैंग दुल्हन के रूप में दिखाता है और फिर शादी करवाने के बदले लाखों रुपए ऐंठ लेता है और साथ ही जेवर भी ले लेता है। विनोद कुमार अपनी शादी को लेकर उनके जान पहचान के व्यक्ति अशोक दीक्षित से बात किए थे, जिसके बाद अशोक दीक्षित ने शादी के नाम पर खुशबू नाम की लड़की को उन्हें दिखाया और उससे ही शादी तय की। जिसके बाद शादी कराने के नाम पर इन लोगों ने विनोद कुमार से एक लाख रुपए से भी ज़्यादा कैश और जेवर ठग लिए हैं। जब पीड़ित ने शादी कराने की बात कही तो ये लोग इस बात को टालने लगे और कुछ दिन बाद जब विनोद को एहसास हो गया कि वो उसके जाल में फंस गया है तो उसने थाने में जाकर इसकी शिकायत दर्ज की। इस मामले को लेकर सीओसीपी प्रदीप कुमार सिंह ने बताया कि कमालगंज थाने में बीते दिनों विनोद कुमार ने शिकायत दर्ज कराई थी। उसके साथ शादी के नाम पर कुछ लोगों ने ठगी किया है और रुपया जेवर लेकर फरार हो गए हैं। पुलिस ने इस मामले में तीन महिलाओं के साथ छह लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए सभी आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। बाकी इसको लेकर जो भी अपडेट्स आएगा हम आपको बताएंगे। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।